हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेने वाली हूँ कलेक्टिव रीडिंग कि आने वाले समय में आपकी लाइफ में क्या होने वाला है, हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उसी टॉपिक को लेकर मैंने एक कलेक्टिव एनर्जी जो है आज बनाई है। चलिए देखते हैं। यहाँ है टू ऑफ स्वॉर्ड्स, स्टोरी कैसे जा रही है वो हम देखेंगे। Next we have the chariot card, ठीक है। तो सबसे पहले जो है यहाँ पे कुछ लोग हो सकता है काफ़ी लंबे समय से क्रॉस रोड्स हों, कंफ्यूज्ड हों, तो उस स्टकनेस से उभरते हुए जो हैं मेरे व्यूअर्स वो नज़र आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पहली चीज़ तो ये निकल के आ रही है कि अगर आप लोगों को किसी भी तरीके की कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप उस कन्फ्यूजन को पीछे छोड़ के आगे बढ़ते हुए नज़र आएंगे। स्टकनेस की स्थिति यहाँ जाती हुई नज़र आ रही है। नेक्स्ट हम लेंगे थ्री ऑफ कप्स। यहाँ सेलिब्रेशन के जो है चांसेस बनेंगे, इसको हम ऊपर कर देते हैं, ठीक है। थ्री ऑफ कप्स दिखा रहा है कुछ पार्टी अटेंड करना, फ्रेंड्स के साथ कुछ अच्छा टाइम स्पेंड करना, आउटडोर, यहाँ पे थोड़ी आउटडोर जो है एक्टिविटीज़ दिख रही हैं आप लोगों के लिए। तो आप में से कुछ लोग जो हैं थोड़ा घूम फिर सकते हैं, कोई पार्टी अटेंड कर सकते हैं, फैमिली फ्रेंड्स के साथ कुछ अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है एक सेलिब्रेशन मोड, ठीक है, अपने लिए कुछ अच्छा वक्त निकालना, नेचर में जाना, बाहर जाना, ठीक है, थोड़ी वो एनर्जी नज़र आ रही है आप सब लोगों के लिए। Next we have the knight of wands. अपने पैशन को जो है हवा देना या एक्सप्लोर करना, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा खुश करें, ठीक है, एकदम आगे बढ़ना, एकदम स्पीड से आगे बढ़ना, ठीक है, जे जहाँ पे आपका पैशन लाई करता है, चाहे आप किसी को पसंद करते हैं, चाहे आपको कोई एक्टिविटीज़ ऐसी एडवेंचरस एक्टिविटीज़ पसंद हो या कुछ भी ऐसा आउटडोरिंग, कुछ भी फ्रेंड्स के साथ, तो उस वहाँ पे आपकी एनर्जी बहुत करेजियस रहने वाली है, आप अंदर से एक बूस्ट फील करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एकदम जस्ट क्विक क्विक एक्शन लेते हुए आप नज़र आएंगे, स्टकनेस को पीछे छोड़ के, कन्फ्यूजन को पीछे छोड़ के एक एक्शन टेकिंग मोड में आप लोग आने वाले हैं, जो भी ये वीडियो देख रहा है, ठीक है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, बहुत ज़्यादा आपका जो सेल्फ लव है बहुत ज़्यादा निखर के बाहर आने वाला है। आप खुद से बहुत लव शो करने वाले हैं, अपनी अपीयरेंस पे, अपने लुक्स पे बहुत ध्यान देने वाले हैं, अपने इंट्यूशन को सुनने वाले हैं, बहुत हल्का फील करने वाले हैं, एक आज़ाद पंछी की तरह, ठीक है। और आप सिर्फ आगे बढ़ना चाहेंगे, आपको अच्छा फील होगा। जो ऑल जो मेन चीज़ है यहाँ पे, आपको आपको लेकर, खुद को लेकर बहुत अच्छा फील होने वाला है। नेक्स्ट है सिक्स ऑफ वांड्स। यहाँ सिक्स ऑफ वांड्स दिखा रहा है विक्ट्री को, किसी चीज़ को लेकर आप विक्टोरियस फील कर रहे हैं, हाई वाइब्रेशन में आ रहे हैं, किसी चीज़ में जीत मिल रही है, लोग आपको एडमायर कर रहे हैं। तो ये रीडिंग उनके लिए है जो काफ़ी लंबे समय से थोड़े कंफ्यूज थे, लेकिन अब उनको एक राह मिलने वाली है। उन्होंने क्योंकि एक स्टेप उस कन्फ्यूजन से ऊपर उठाया है और वो कहीं ना कहीं सेल्फ लव बहुत अच्छे से कर रही हैं, उनको विक्ट्री मिलने वाली है। काफ़ी समय से जो आप लोग मैनिफेस्ट कर रहे थे वो बिल्कुल आप मैनिफेस्ट करने वाले हैं, आगे बढ़ने वाले हैं। Queen of swords again bottom of the deck जो कार्ड्स हैं, ठीक है, मैं यहाँ से ले रही हूँ, वो दिखा रहा है कि आप एकदम क्लियर माइंड, अगर आपको पहले कोई कन्फ्यूजन थी या कुछ भी था तो आप उस जो भी कन्फ्यूजन की स्टेट थी उससे निकलते हुए एकदम शार्प शार्प डिसीजन लेते हुए यहाँ नज़र आ रहे हैं। क्विक एंड शार्प जो है डिसीज़न पैशन के साथ लेते हुए नज़र आ रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं चीज़ों को अपने लिए, आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे साथ में दिख रहा है कि आप जो हैं किसी ना किसी तरीके से हो सकता है कम्युनिकेशन में है अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। और यहाँ इमोशनल साइड जो है आप वो एक्सचेंज कर रही हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। फोर ऑफ सोर्ड्स जो है वो दिखा रहा है आपकी हीलिंग हो रही है, हायर लर्निंग हो रही है। यहाँ पे आप कुछ हील करके निकल रहे हैं अपनी लाइफ से, कुछ पास्ट वुंड्स थे जिनको हील करके आप आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसकी वजह से हायर लर्निंग आपने काफ़ी कुछ सीखा है अपनी लाइफ से और अब आप टोटली रेडी हैं एक नई शुरुआत के लिए, ठीक है। आपने काफ़ी लंबा इंतज़ार किया है इस नई शुरुआत का। जितने भी बर्डन आप अभी तक फील कर रहे थे, जितने भी कन्फ्लिक्ट्स आपके दिमाग में बैठे हुए थे, उस सबको पीछे छोड़ के अब जो आप हैं एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू अपॉर्चुनिटी को अट्रैक्ट कर रही हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ लोग अभी भी सेल्फ सेबोटाज कर रही हैं इस न्यू बिगनिंग को। ये न्यू बिगनिंग आपके डोर पे नॉक कर रही है फ्रेंड्स, लेकिन कुछ लोग जो हैं अभी भी खुद को रोक रहे हैं, चाहे वो कोई न्यू लव हो, चाहे कोई वो न्यू अपॉर्चुनिटी हो करियर या फाइनेंशियल सिचुएशन में। तो आपको इस डिफेंसिव नेचर को लेट गो करना होगा। आप जैसे ही इस डिफेंसिव नेचर को लेट गो करेंगे, वैसे ही यहाँ पे एक स्टेबल न्यू बिगनिंग जो कि लॉन्ग टर्म होगी, लॉन्ग टर्म आपकी लाइफ में स्टे करने वाली होगी, आपकी वेट कर रही है ये न्यू बिगनिंग, ठीक है। आपको अपने डिफेंसिव बिहेवियर को लेट गो करना है यहाँ पे। तो ये थी आप लोगों की एक कलेक्टिव सी रीडिंग, कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा फ्रेंड्स। Okay friends, bye bye.